Hello दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook supercoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं फिर से सीएचएसएल और एमटीएस के जीके और जीएस पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे इंपॉर्टेंट सवाल आपके एग्जाम के लिए। तो स्टार्ट करने से पहले सभी को भर भर के गुड इवनिंग। जल्दी जल्दी से सभी लोग तैयार हो जाइए। पुष्पराज, बलजीत, परविंद, इम्पल्सिव, अयंतिका, सभी लोगों को गुड इवनिंग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले सभी लोग क्या करेंगे, वह फटाफट से शेयर कर देंगे जिससे सभी लोग यहां पर जुड़ सके और हम इसको स्टार्ट कर सके। तो स्टार्ट करते हैं मोटिवेशनल कोट के साथ। कामयाबी मुझे ना मिले ये अलग बात है, पर मैं मेहनत ही ना करूं ये गलत बात है। बिल्कुल सही बात है दोस्तों कि आपको मेहनत करनी है, कामयाबी या मिले या ना मिले, क्योंकि देखिए कहा जाता है कि अगर आप परिश्रम करते हो तो डेफिनेटली आपको दोस्तों यहाँ पर मंजिल मिलेगी। ठीक है, कर्म करते चलो, फल की चिंता मत करो। डेफिनेटली दोस्तों कहते हैं अपने परिश्रम पे जो विश्वास रखा है वही हमेशा जीता है। ठीक है, तो इस रिजल्ट को पाने के लिए हमें करना होगा मेहनत, और इसलिए हम लोग यहाँ पे डेली मिलते हैं। तो फटाफट से सभी लोग क्या करेंगे, यस टाइप करेंगे अगर मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है। और यहाँ पे भाई साहब कुछ पूछ रहे हैं, आर you guys ready? अगर रेडी है तो फिर बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पे पहले सवाल के साथ। तो यहाँ पे यस यस आ चुका है। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दोस्तों ये रहा। दोस्तों Lothian Island bird sanctuary, Lothian Island bird sanctuary is one of the three wild life sanctuary inside Sundarban biosphere reserve which is situated in dash state. दोस्तों लोथियान द्वीप पक्षी अभ्यारण्य सुंदरबन बायोस्फीयर रिजर्व के तीन वन्य जीव अभ्यारण्यों में से एक है जो डैश राज्य में स्थित है, तमिलनाडु में, महाराष्ट्र में, उड़ीसा में या फिर पश्चिम बंगाल में। कहां पे दोस्तों? यहां पे कह रहे सर पश्चिम बंगाल होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग यहाँ पे कह रहे सर पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल, उनका करेक्ट आंसर होगा। सर कैसे हिंट लग गया कि पश्चिम बंगाल होगा? क्योंकि दोस्तों आपको यहाँ पर दिख गया था क्या, यहाँ पे दिख गया था सुंदरबन। ठीक है, सुंदरबन बायोस्फीयर रिजर्व दिख गया आपको। अब देखिए पश्चिम बंगाल की अगर हम बात करें, इसकी कैपिटल क्या है? कोलकाता है। क्या दोस्तों? कोलकाता है। कोलकाता को हम लोग किस नाम से जानते हैं दोस्तों? सिटी ऑफ जॉय के नाम से जानते हैं। किस नाम से? सिटी ऑफ जॉय के नाम से जानते हैं। ठीक है, अगर मैं बात करता हूं दोस्तों कि यहां पर कौन कौन से दोस्तों नेशनल पार्क आपको मिलेंगे, तो जैसे दोस्तों सुंदरबन नेशनल पार्क, कौन सा दोस्तों? सुंदरबन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बक्सा नेशनल पार्क कौन सा दोस्तों? Buxa national park. Jaldapara national park कौन सा दोस्तों? Jaldapara national park. Gugamal national park कौन सा दोस्तों? गुगामल नेशनल पार्क। ये सारे के सारे, sorry Gorumara, Gorumara national park, not Gugamal, Gorumara national park आपको यहीं पर देखने को मिलता है, ये याद रखिएगा। ठीक है, और दोस्तों अगर हम आपसे पूछा जाएगा आखिर ये लोथियन आइलैंड जो बर्ड सेंचुरी है ये कहां पर है, तो साउथ ऑफ 24 परगना डिस्ट्रिक्ट। क्या दोस्तों? साउथ ऑफ 24 परगना डिस्ट्रिक्ट। ठीक है, ये याद रखिएगा, 24 परगना डिस्ट्रिक्ट के साउथ में ये अब दोस्तों लोकेटेड है।
और दोस्तों कौन से नदियों से घिरा है दोस्तों? तो ये सप्तमुखी नदी से घिरा हुआ है। किस नदी से दोस्तों? सप्तमुखी रिवर से ये घिरा हुआ था, ठीक है, घिरा हुआ है। आगे बढ़े, वेरी गुड अंतिका मकबूल। अगले क्वेश्चन पढ़ते दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा दोस्तों, which of the following Indian companies recently pledged at the COP 27 climate summit that it will plant and grow 1 million trees by 2030 as a part of its commitment to it organisation. दोस्तों निम्नलिखित में से किस भारतीय कंपनी ने हाल ही में कॉप 27 जलवायु शिखर सम्मेलन में प्रतिज्ञा ली थी कि वह अपने ऑर्गेनाइजेशन के प्रति अपनी प्रतिबद्धता के हिस्से के रूप में 2030 तक 1 मिलियन पेड़ लगाएगी और विकसित करेगी? यहाँ पे बोरोसिल, सुजलॉन, अदानी ग्रीन और रीन्यू, जल्दी से बताइए। यहाँ पे कह रहे सर अदानी होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे सर रिन्यू होना चाहिए, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पे रिन्यू जितने लोग कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? रिन्यू हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 4 यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। कॉप का फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी। क्या दोस्तों? कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी इसका फुल फॉर्म है। और ये सवाल दोस्तों आपके सीजीएल टीयर 1 में भी पूछा गया था, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, Which of the following was originally a fundamental right but in 1978 was made a legal right as a per uh, Article 300A? निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार मौलिक अधिकार था लेकिन 1978 में अनुच्छेद 300A के अनुसार कानूनी अधिकार बना दिया गया? Right against exploitation, right to property, right to education, right freedom of religion. फटाफट बताइए। प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी तो दोस्तों बिल्कुल यहाँ पे जितने लोग कह रहे हैं सर राइट टू प्रॉपर्टी उनका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि देखिए दोस्तों राइट टू प्रॉपर्टी पहले क्या था दोस्तों? फंडामेंटल राइट था। फंडामेंटल राइट कौन से अनुच्छेद में था? अनुच्छेद 31 में था। कौन से भाग में था? भाग 3 में था। लेकिन दोस्तों फिर संशोधन आया कौन सा? 44वां संवैधानिक संशोधन आया 1978 में। उसने क्या किया? फंडा ये जो राइट टू प्रॉपर्टी था उसको लीगल राइट बना दिया, कानूनी लीगल राइट बना दिया, कानूनी अधिकार, ठीक है। और दोस्तों आर्टिकल 300 ए में इसको पटक फेंका। और दोस्तों भाग अगर आपसे पूछेगा तो भाग 12 याद रख लीजिएगा, ये पूछा जाता है, ठीक है। पहले दोस्तों अगर हम बात करें हमारे पहले मौलिक अधिकार कितने थे? 7 थे। कितने थे दोस्तों? 7 थे। फिर दोस्तों कितने हो गए? 6 हो गए, क्योंकि राइट टू प्रॉपर्टी जो है वो मौलिक अधिकार से हटा दिया गया। हमारे पास दोस्तों 1 2 3 ये तो मौलिक अधिकार है ही। उसके अलावा दोस्तों देखिए राइट टू इक्वालिटी, क्या दोस्तों राइट टू इक्वालिटी, ठीक है, freedom, right to freedom, freedom दिया गया है, ठीक है। फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पे राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन, क्या दोस्तों राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन, कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट, क्या दोस्तों कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट, ठीक है, right to religion, right to freedom of religion, ठीक है, रिलीजन के लिए दोस्तों यहाँ पे दिया गया है, और रेमेडीज। तो दोस्तों इसको मिला के छह हो गए, one two three four five six, ये छह राइट है हमारे पास, ठीक है। आगे बढ़े, वेरी गुड पिपुन, आदित्य, धनंजय, शशांक, आगे बढ़ेंगे दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, what kind of festival is Nuakhai Johar which is celebrated by the people of Orissa during the month of August and September. दोस्तों अगस्त और सितंबर के महीने में उड़ीसा के लोगों द्वारा मनाया जाने वाला नौखाई जोहर किस प्रकार का त्योहार है? Agricultural festival, cattle worshipping festival, animal race festival या फिर बोट रेस। कैसा है दोस्तों ये? बहुत बढ़िया, यहाँ पे कह रहे सर वन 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 वन, तो दोस्तों जितने लोग वन कह रहे हैं उनका करेक्ट होगा। देखिए दोस्तों नुआखाई दोस्तों, सॉरी नौ खाई दोस्तों दो शब्द से बना है, नौ और खाई, ठीक है। नौ का मतलब होता है न्यू, ठीक है, न्यू, और खाई का मतलब होता है फूड। क्या दोस्तों फूड, याद रखिएगा, नौ का मतलब न्यू और खाई का मतलब फूड है। दोस्तों कहां पर मनाया जाता है ये? पश्चिम बंगाल में, वेस्ट बंगाल मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? Just day after Ganesh Chaturthi. दोस्तों गणेश चतुर्थी के जस्ट दूसरे दिन इसको सेलिब्रेट किया जाता है in the month of August और सितंबर, ये याद रखिएगा, ये पूछा जाता है। कौन से महीने में पूछेगा? तो इसको हिंदी में दोस्तों भाद्र मंथ कहते हैं। क्या दोस्तों? भाद्र मंथ कहते हैं, ठीक है। चले आगे की तरफ, चलिए आगे बढ़ते दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आप सभी मित्रों को बताना चाहता हूं, जो भी यहाँ पे एसएससी की तैयारी करें दोस्तों, आपको अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि testbook लेकर आया है सुपर कोचिंग, जहां पे दोस्तों आपको 15 से भी ज्यादा कोर्सेज, 1000 से ज्यादा लाइव क्लासेस, 100 से ज्यादा स्टडी नोट्स प्रैक्टिस के लिए, और दोस्तों यहाँ पर आपको 1100 से भी ज्यादा मॉक टेस्ट दिए जाते हैं। दो हजार चार सौ निन्यानवे का कोर्स आप ले सकते हो 299 में by using coupon code Gaurav M, G A U R A V M. जैसे ही आप इसको इस्तेमाल करोगे दोस्तों यहां पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा और आप अपनी तैयारी भी कर पाओगे, ठीक है। और इसी के साथ दोस्तों आज जो है स्मार्ट बुक का लास्ट डे है दोस्तों। स्मार्ट बुक दोस्तों गिव अवे जो था, अब दोस्तों यहां पर आज लास्ट डे आ चुका है। तो मैं आपको बता दूं यहां पे विवेक पवार और शभादीप सरकार जी जो है वो जीते हैं, और दोस्तों यहां पर शिवम सोनी जी एंड ऋचा अग्रवाल जी जीत चुके हैं। तो आज था आखिरी दिन इसका स्मार्ट बुक का, तो अब इन लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशन। इसके बाद दोस्तों विजेता नहीं आएंगे, लेकिन ये रहा इनका सफर जहां पे लोगों को जीता है स्मार्ट बुक, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं दोस्तों इसी के साथ हम लोग यहाँ पे अगले क्वेश्चन पे। West Zone won 2022 Duleep Trophy title on 25 September 2022 after defeating South Zone in Coimbatore. Who was the captain of the West Zone? West Zone ने कोयम्बटूर के साउथ जोन को हराकर 25 सितंबर 2022 को दुलीप ट्रॉफी 22 का खिताब जीता है। वेस्ट जोन के कप्तान के रूप में किसने प्रतिनिधित्व किया? उमरान मलिक, कृणाल पांड्या, अजिंक्य रहाणे और दिनेश कार्तिक। कौन थे दोस्तों? यहां पे कह रहे सर अजिंक्य रहाणे होने चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों यहां पे करेक्ट आंसर? चलिए दोस्तों जितने लोग यहां पर अजिंक्य रहाणे अजिंक्य रहाणे कह रहे दोस्तों उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
यहाँ पे करेक्ट आंसर अजिंक्य रहाणे हो जाएंगे। अच्छा, मैन ऑफ द टूर्नामेंट दोस्तों किसे दिया गया था? जयदेव, जयदेव उदाकंत को दिया गया। किसको दोस्तों? जयदेव उदानकंत को दिया गया, ये भी याद रखिएगा। दुलीप ट्रॉफी दोस्तों फर्स्ट टाइम कब खेली गई थी दोस्तों? फटाफट से बताइए, दुलीप ट्रॉफी जो है फर्स्ट टाइम कब खेली गई थी? ये अगर एग्जाम में पूछ लिया जाएगा तो आप आंसर क्या करेंगे? फटाफट से सभी लोग बताएंगे यहाँ पे क्या होना चाहिए, ठीक है, तो जल्दी जल्दी बताइए। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 1961 टू 62 के बीच में दोस्तों इसको खेला गया था पहली बार। यस और नो, अगर यस है तो आगे बढ़ते हैं, नो है तो फिर आप बताएंगे, ठीक है। चलिए 1961, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन बढ़ते दोस्तों, अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, who has been reappointed as the managing director of chief executive officer of financial service platform Paytm in August 2022। दोस्तों अगस्त 2022 में वित्तीय सेवा मंच पेटीएम के प्रबंधन निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे फिर से नियुक्त किया गया है? शेरी सैफी, सैयद असलान अली, कृतिका त्यागी और विजय शेखर शर्मा। किसको किया गया दोस्तों? यहां पे कह रहे सर विजय शेखर शर्मा होने चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग विजय शेखर शर्मा कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, करेक्ट आंसर हो जाएगा विजय शेखर शर्मा। अच्छा, पेटीएम को कब फाउंड किया गया ये पूछा जा सकता है, तो इसको फाउंड किया गया था 2010 में। कब दोस्तों? 2010 में। हेडक्वार्टर कहां पे दोस्तों? हेडक्वार्टर नोएडा में। कहां पे दोस्तों? नोएडा में है। और इसको दोस्तों किसने फाउंड किया था, फाउंडर कौन थे? तो फाउंडर दोस्तों विजय शेखर शर्मा जी ही थे, ठीक है। चले आगे, चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपके लिए, grey revolution in India is related to which of the following? Bharat में धूसर क्रांति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? क्या वो फर्टिलाइजर प्रोडक्शन है, मस्टर्ड प्रोडक्शन है, कोल प्रोडक्शन है या फिर क्रूड ऑयल प्रोडक्शन है? जल्दी से बताइए। फर्टिलाइजर, फर्टिलाइजर, तो दोस्तों यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? फर्टिलाइजर यहां पे करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए दोस्तों, येलो, येलो रेवोल्यूशन पूछा जाता है आपसे एग्जाम में। येलो रेवोल्यूशन किससे है दोस्तों ये पूछा जाएगा, तो ये ऑयल सीड से है। किससे दोस्तों? ऑयल सीड से है। ब्लैक रेवोल्यूशन दोस्तों, ब्लैक रेवोल्यूशन किससे है दोस्तों? ब्लैक रेवोल्यूशन ये दोस्तों पेट्रोलियम से है। किससे दोस्तों? पेट्रोलियम से है, याद रखिएगा। फिर दोस्तों आपसे पूछा जाएगा ब्लू रेवोल्यूशन, क्या दोस्तों ब्लू रेवोल्यूशन किससे है? तो दोस्तों ये है फिशरीज से। किससे दोस्तों? फिशरीज से। अच्छा, फादर ऑफ ब्लू रेवोल्यूशन किसे कहा जाता है दोस्तों? हीरालाल जी को कहा जाता है। किसको दोस्तों? हीरालाल जी को कहा जाता है। उसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें गोल्डन रेवोल्यूशन पूछ लिया जाएगा, गोल्डन रेवोल्यूशन किससे दोस्तों? गोल्डन रेवोल्यूशन आपका जूट से। किससे दोस्तों? जूट से है, ठीक है। फिर आपसे दोस्तों राउंड रेवोल्यूशन क्या पूछा जाएगा? राउंड रेवोल्यूशन किससे है दोस्तों? तो राउंड रेवोल्यूशन पोटैटो से। किससे दोस्तों? आलू से, पोटैटो से, ठीक है। फिर उसके बाद दोस्तों आपसे पूछा जाएगा व्हाइट रेवोल्यूशन, व्हाइट रेवोल्यूशन किससे है दोस्तों? व्हाइट रेवोल्यूशन, व्हाइट रेवोल्यूशन दोस्तों मिल्क से है, ठीक है। और फादर किसे कहा जाता है व्हाइट रेवोल्यूशन के? वर्गीस कुरियन को। किसको दोस्तों? वर्गीस कुरियन को कहते हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों ग्रीन रेवोल्यूशन, ग्रीन रेवोल्यूशन की अगर हम बात करें दोस्तों तो ये किससे? वीट से, ठीक है। और दोस्तों father of green revolution in the world, विश्व में किसे कहा जाता है? नॉर्मन बोरलॉग को। किसको दोस्तों? नॉर्मन बोरलॉग को कहा जाता है, ये याद रखिएगा, ठीक है। अगर दोस्तों आपसे पूछेगा इंडिया में, तो इंडिया में किसे कहा जाता है दोस्तों?
एम एस स्वामीनाथन जी को। किसको दोस्तों? एम एस स्वामीनाथन जी को कहा जाता है। अगले क्वेश्चन पे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। Very good Aditya, Shanmukha, Krishna, Divine, Ashish, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए, Pin Valley National Park is located in which state of India? Pin घाटी राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, पंजाब और यहां पे पूछा गया गुजरात। जल्दी से बताइए। हिमाचल, हिमाचल, हिमाचल। तो दोस्तों यहां पर करेक्ट आंसर क्या होगा? यहां पे होगा हिमाचल प्रदेश। क्या दोस्तों? हिमाचल प्रदेश करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए दोस्तों, अगर हम बात करते हैं जम्मू कश्मीर में दचिंगम नेशनल पार्क मिलेगा। कौन से दोस्तों? दचिंगम नेशनल पार्क मिल जाएगा आपको, ठीक है। पंजाब में दोस्तों कौन सा नेशनल पार्क मिलेगा? कोई भी नेशनल पार्क नहीं मिलेगा, नो नेशनल पार्क, कोई भी नहीं है नेशनल पार्क वहां पे। गुजरात में सर कौन सा मिलेगा? गिर नेशनल पार्क मिल जाएगा, ठीक है। और कौन सा मिल जाएगा दोस्तों जल्दी से बताइए, गिर के अलावा कौन सा मिलेगा? मरीन, मरीन नेशनल पार्क, ठीक है। वांसदा नेशनल पार्क मिलेगा, कौन सा दोस्तों? वांसदा नेशनल पार्क मिलेगा। ब्लैक बक, क्या दोस्तों? ब्लैक बक नेशनल पार्क मिल जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों सवाल ये उठता है कि भारत का सबसे बड़ा national park, largest national park कौन सा है? तो लार्जेस्ट नेशनल पार्क है दोस्तों हेमिस नेशनल पार्क। कौन सा दोस्तों? हेमिस नेशनल पार्क है। कहां पे है? लद्दाख में है। सर सबसे पहला national park, first national park, first national park दोस्तों कॉर्बेट नेशनल पार्क था, जिसको दोस्तों 1936 में बनाया गया था। इसका दोस्तों अब नाम बदल दिया गया है रामगंगा नेशनल पार्क। कहां पर है दोस्तों? उत्तराखंड में है, ये भी याद रखेंगे। उसके बाद दोस्तों पूछा जाएगा न्यू नेशनल पार्क, मतलब जो एकदम लास्ट में बना हो वो हमारे लिए न्यू होगा, वो है दोस्तों 2021 में बनाया गया रायमोना नेशनल पार्क। कौन से दोस्तों? रायमोना नेशनल पार्क कहां पर है? असम में है। कहां दोस्तों? असम में। अगर आपसे पूछेंगे दोस्तों सबसे ज्यादा राष्ट्रीय उद्यान कहां पर है, तो एमपी में है। एमपी में दोस्तों सबसे ज्यादा राष्ट्रीय उद्यान है, 11 प्लस राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों, ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है, ठीक है। चले अगले क्वेश्चन पे। वेरी गुड मकबूल, शुभांशु, मंगेश, मीरा, सिमरन, तमन्ना, बहुत बढ़िया निधि। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, for seeing object at the surface of the water from submarine under water the instrument used is. पानी के नीचे एक पनडुब्बी से पानी की सतह पर वस्तुओं को देखने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला उपकरण है। कैलिडोस्कोप, पेरिस्कोप, स्पेक्ट्रोस्कोप या फिर टेलीस्कोप, किसको इस्तेमाल किया जाता है? यहां पे कह रहे सर पेरिस्कोप, पेरिस्कोप, तो दोस्तों बिल्कुल सही दोस्तों, जितने लोग ऑप्शन नंबर टू कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा पेरिस्कोप यहां पर इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट जो दोस्तों मेजर करने के लिए यूज किए जाते हैं, जैसे कि हाइग्रोमीटर, एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, हाइग्रोमीटर का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है? ह्यूमिडिटी को मेजर करने के लिए। किसको? ह्यूमिडिटी। इसी के तरीके का एक इंस्ट्रूमेंट है हाइड्रो, कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पे डी है, यहाँ पे जी है, हाइड्रोमीटर, ठीक है। हाइड्रोमीटर रिलेटिव डेंसिटी किसके लिए दोस्तों? रिलेटिव डेंसिटी के लिए किया जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद दोस्तों आप लोगों से पूछा जाएगा स्फाइग्नोमैनोमीटर, क्या दोस्तों? स्फाइग्नो मैनोमीटर, इसका इस्तेमाल किस लिए करते हैं? इसका दोस्तों ब्लड प्रेशर को मापने के लिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लैक्टोमीटर, लैक्टोमीटर का इस्तेमाल दोस्तों प्योरिटी ऑफ मिल्क, क्या दोस्तों प्योरिटी, शुद्धता दोस्तों, अगर दूध की शुद्धता मापनी हो तो हम लोग किससे मापेंगे? लैक्टोमीटर से मापेंगे। फिर उसके बाद दोस्तों फैथोमीटर, फैथोमीटर का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? फैथोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है गहराई, डेप्थ को मापने के लिए। फिर एक होता है दोस्तों एनिमोमीटर, क्या दोस्तों एनिमोमीटर, एनिमोमीटर का इस्तेमाल हम लोग क्या करते हैं? विंड स्पीड, हवा की दोस्तों गति को मापने के लिए किया जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट है जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। बहुत बढ़िया विनोद, जेएमएन, शुभम, मंगेश, पुपनू, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन ये रहा, Who has inaugurated Ramakrishna Mission Awakening Program for student of class one to five? कक्षा एक से पांच तक के छात्रों के लिए रामकृष्ण मिशन जागृति कार्यक्रम का शुभारंभ किसने किया? धर्मेंद्र प्रधान, नितिन गडकरी, पीएम नरेंद्र मोदी और राजनाथ सिंह। किसने किया दोस्तों? यहाँ पे ए, धर्मेंद्र, धर्मेंद्र तो दोस्तों जितने लोग डीपी कह रहे हैं धर्मेंद्र प्रधान उनका करेक्ट आंसर हो, क्योंकि दोस्तों ये एजुकेशन मिनिस्टर है, आपको पता है, ठीक है, कौन है? एजुकेशन मिनिस्टर है। अच्छा दोस्तों, अगर हमसे पूछा जाएगा कि हमारे पहले फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर कौन थे, तो आंसर हमारा क्या होना चाहिए? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी। कौन दोस्तों? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी दोस्तों क्या थे? हमारे पहले एजुकेशन मिनिस्टर थे, ये भी याद रखिएगा, ये भी पूछा जाता है, ठीक है। अब दोस्तों सवाल ये उठता है कि ये जो हमारे लिए रामकृष्ण मिशन जो है ये कब शुरू की गई थी दोस्तों? तो रामकृष्ण मिशन की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, इसकी शुरुआत की गई थी दोस्तों स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा। स्वामी विवेकानंद जी का रियल नेम क्या था दोस्तों? नरेंद्र नाथ दत्त। दोस्तों ध्यान से देखिएगा, नरेंद्र नाथ दत्त इनका दोस्तों रियल नेम था, ठीक है। दोस्तों इन्होंने 1893 में शिकागो में बहुत ही बढ़िया स्पीच दिया था रिलीजियस से रिलेटेड, ठीक है दोस्तों, कब? 1893 में, ठीक है। उस इनके गुरु कौन थे दोस्तों? इनके गुरु, इनके गुरु थे दोस्तों रामकृष्ण परमहंस। कौन थे दोस्तों? रामकृष्ण परमहंस थे। अपने गुरु से दोस्तों बड़े इन्फ्लुएंस थे, इसलिए दोस्तों इन्होंने 1897 में, कब दोस्तों? 1897 में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी, रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। और दोस्तों हम जो एस्पिरेंट होते हैं विवेकानंद जी से बहुत ही ज़्यादा प्रेरित होते हैं, इसलिए दोस्तों आपको याद होगा हम लोग यहाँ पे 12 जनवरी को दोस्तों क्या मनाते हैं? यूथ डे। ये भी याद रखना है, ये पूछा जाता है स्वामी विवेकानंद जी को याद रखते हुए। इसी के साथ हम लोग आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा, Osteoporosis and arthritics affect the. दोस्तों ऑस्टियोपोरोसिस और गठिया डैश को प्रभावित करते हैं, किसको? ब्लड को, टीथ को, स्किन को या फिर बोन्स को? किसको करते हैं दोस्तों? फटाफट से सभी लोग बताएंगे। और दोस्तों यहाँ पे हम लोग 292 लोग लाइव हैं, फटाफट से एक बार क्या करेंगे, जल्दी जल्दी से शेयर करेंगे और लाइक करते हुए चलेंगे, ठीक है। चलिए बढ़े अगले क्वेश्चन पे।
ठीक है दोस्तों, जितने लोग यहाँ पर बोन बोन कह रहे हैं दोस्तों उनका करेक्ट आंसर होगा। देखिए दोस्तों, अब बोन की बात आई है हड्डी की, तो हड्डी की दोस्तों अध्ययन को क्या कहते हैं? ऑस्टियोलॉजी। क्या कहते हैं दोस्तों? ऑस्टियोलॉजी। दोस्तों एक अडल्ट के अंदर कितनी हड्डियां होती हैं? 206 होती हैं। इन्फेंट जो दोस्तों एक नवजात होता है उसके अंदर कितनी हड्डियां होती हैं? 300 हड्डियां होती हैं। देखिए दोस्तों 206 हड्डियां तब होती हैं जब लड़ाई वड़ाई ना की गई हो। लड़ाई किए गए होंगे तो हड्डी वड्डी तोड़ दिए होंगे तो बढ़ जाएगी फिर, है ना, हंसी मजाक वाली बातें। ठीक है। अच्छा दोस्तों, सबसे बड़ी लार्जेस्ट बोन बॉडी की दोस्तों कौन सी होती है? वो होती है दोस्तों फीमर। क्या दोस्तों? फीमर होती है, और ये स्ट्रॉन्गेस्ट बोन भी होती है, ठीक है, स्ट्रॉन्गेस्ट बोन भी होती है। स्मॉलेस्ट बोन कौन सी है दोस्तों? स्मॉलेस्ट स्टेपिस। स्टेपिस दोस्तों कहां पर होती है? ईयर में, कान में, ठीक है, ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है, ठीक है। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अच्छा, ऑस्टियोपोरोसिस दोस्तों किसकी कमी से होती है, ये भी याद रखिएगा, कैल्शियम और विटामिन डी की। दोस्तों कैल्शियम एंड विटामिन डी की कमी के कारण होती है, ठीक है। विटामिन डी के कारण दोस्तों रिकेट भी होता है, ऑस्टियोमलेशिया भी होता है एंड ऑस्टियोपोरोसिस भी होता है। अगले क्वेश्चन पढ़े दोस्तों। अगला क्वेश्चन दोस्तों, dash has developed a first of its kind AI adoption index for India in June 2022। ध्यान से दोस्तों करंट अफेयर का क्वेश्चन। डैश ने जून 2022 में भारत के लिए अपनी तरह का पहला एआई एडॉप्शन इंडेक्स विकसित किया है। किसने किया? National Bank for Agriculture Development NABARD, Federation of India Chambers of Commerce Industry FICCI, Laghu Udyog Bharati लब और National Association of Software and Service Company NASSCOM. किसने किया दोस्तों? यहां पे कह रहे सर ऑप्शन नंबर होना चाहिए डी ऑप्शन, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों यहां पे, क्या डी करेक्ट आंसर होगा या फिर नहीं होगा? चलिए दोस्तों जितने लोग डी डी ऑप्शन कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन हो जाएगा। अच्छा दोस्तों, इसकी स्थापना कब हुई? इसको दोस्तों फाउंड कब किया गया? 1988 में, ठीक है। हेडक्वार्टर कहां पे दोस्तों? दिल्ली में। कहां दोस्तों? दिल्ली में। दोस्तों अगर हम बात करें इसके चेयरमैन और चेयरपर्सन कौन है? कृष्णन रामानुजन। क्या दोस्तों? कृष्णन रामानुजन, याद रखिएगा कृष्णन रामानुजन, ठीक है। चलें आगे की तरफ, चलिए आगे बढ़ेंगे दोस्तों अगले क्वेश्चन पे, लेकिन उससे पहले फटाफट से एक बार शेयर और लाइक करते हुए चलेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, Nobel Prize in medicine presented by which institute? दोस्तों आपको पता है नोबेल प्राइज मिलते हैं, लेकिन कौन से इंस्टीट्यूट देते हैं वो पूछा गया है। चिकित्सा में नोबेल पुरस्कार किस संस्थान द्वारा प्रदान किया जाता है? Royal Swedish Academy of Sciences Stockholm Sweden, Nobel Assembly and Karolinska Institute Stockholm Sweden, Swedish Academy Stockholm Sweden, Norwegian Nobel Committee. जल्दी से बताइए यहां पे करेक्ट आंसर क्या होगा। यहां पे कह रहे सर सी ऑप्शन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? तो दोस्तों जितने लोग सी कह रहे हैं उनका गलत आंसर होने वाला है। यहां पे बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, ये याद रखिएगा, यहां पे होगा बी। अब देखिए दोस्तों सवाल ये उठता है सर ये देता है मेडिसिन का, बिल्कुल सही बात है। तो रॉयल स्वीडिश एकेडमी साइंसेस किसके देता है? तो ये दोस्तों फिजिक्स, किसके दोस्तों? फिजिक्स, और केमिस्ट्री के। किसके दोस्तों? फिजिक्स और केमिस्ट्री के देता है, ठीक है। फिर उसके बाद सर स्वीडिश एकेडमी स्टॉकहोम ये क्या देता है? ये दोस्तों देता है किसमें? लिटरेचर में। किसमें देता है? लिटरेचर में देता है। सर नॉर्वेगियन नोबेल किसमें देता है? ये दोस्तों देता है पीस प्राइज। क्या दोस्तों? Peace prize. अब दोस्तों आपके पास एक फील्ड, दो फील्ड, तीन और चार, और ये हो गया पांचवा जो कि मेडिसिन हो गया। छठवां बच रहा है इकोनॉमिक, इकोनॉमिक्स, ठीक है। ये आपको बताना है ये कौन सा इंस्टीट्यूट देता है। ये आप लोग होमवर्क के तौर पे कमेंट बॉक्स में आंसर करोगे, ठीक है। चलें आगे की तरफ, यहां पे करेक्ट आंसर। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, Boro, Boro and ethno linguistic community is native to which of the following state union territory of India. Boro एक नृजाति भाषाई समुदाय भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश का मूल निवासी है? असम, गुजरात, मध्य प्रदेश या फिर अंडमान निकोबार। किसका है दोस्तों? असम, असम, असम। तो दोस्तों यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा असम को कर दो भसम, बिल्कुल सही आंसर, ठीक है। अच्छा दोस्तों असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर है। क्या दोस्तों? दिसपुर है, ठीक है। गुवाहाटी मत कहिएगा दोस्तों, गुवाहाटी में उसका क्या है? जुडिक्शन कैपिटल है, ठीक है। मतलब गुवाहाटी में दोस्तों क्या है? हाई कोर्ट है। गुवाहाटी की सबसे ज्यादा दोस्तों हाई कोर्ट की बेंचेस हैं, छह बेंचेस हैं, ये याद रखिएगा दोस्तों। सतरिया, सतरिया जो है यहाँ पे दोस्तों एक फेमस डांस है जो कि शंकरा देव जी के द्वारा शुरू किया गया था। किसके द्वारा? शंकरा देव जी के द्वारा शुरू किया गया था। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं दोस्तों बीहू, बीहू एक डांस भी है और एक नृत्य भी है, इससे सवाल भी पूछा जाता है। बीहू तीन प्रकार के हैं, रोंगाली, हमने बात की थी दोस्तों रोंगाली, फिर कोंगाली, क्या दोस्तों कोंगाली, और एक भोगाली, क्या दोस्तों भोगाली। लेकिन सवाल क्या पूछा जाता है किस महीने में? रोंगाली अप्रैल के महीने में मनाया जाता है, कोंगाली अक्टूबर के महीने में, और भोगाली दोस्तों जनवरी के महीने में। किसमें? जनवरी के महीने में। इससे दोस्तों ज्यादा इंपॉर्टेंट एक सवाल पूछा जाता है कि असम में एक दोस्तों त्योहार मनाते हैं जो कि दोस्तों कामाख्या देवी मंदिर में मनाया जाता है। ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, कामाख्या देवी मंदिर कौन सा दोस्तों त्योहार? अंबुबाची का। किसका दोस्तों? अंबुबाची का त्योहार, ये आपको याद रखना है, बार बार सवाल पूछा जाता है। मजूली आइलैंड दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा रिवर आइलैंड है दोस्तों, मजूली आइलैंड, वो भी आपको कहां पर मिलेगा? असम में मिलेगा। कौन सी नदी पे दोस्तों? ब्रह्मपुत्र नदी पे देखने को मिलेगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़े, 298 लोग लाइव है दोस्तों, फटाफट से एक बार शेयर और लाइक करेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों, red colour light are used for emergency purposes because, लाल रंग की बत्तियां का उपयोग आपातकाल उद्देश्यों के लिए किया जाता है क्योंकि it has long wavelength, it has high frequency, it carries high energy, it has high density. बताइए फटाफट से। वेरी गुड, ए ए कह रहे हैं दोस्तों यहां पे जितने लोग, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा it has long wavelength. दोस्तों सीरीज आपको याद होगी विबग्योर, बचपन में बताया जाता था विबग्योर। वी से क्या हो गया? वायलेट कलर हो गया। क्या दोस्तों? वायलेट हो गया। आई से इंडिगो, ठीक है, बी से ब्लू, जी से ग्रीन, वाई से येलो, ठीक है, ओ से ऑरेंज और आर से रेड। रेड की सबसे ज्यादा वेवलेंथ, क्या दोस्तों सबसे ज्यादा वेवलेंथ, जिसकी वजह से लाल कलर जो है दोस्तों फैलता नहीं है, और फैलेगा नहीं तो वो दूर से दिख जाएगा, इसलिए डेंजर जब भी दोस्तों डेंजर हो तो वहां पे रेड कलर का इस्तेमाल किया जाता है। सबसे कम वेवलेंथ विबग्यो वायलेट की, किसकी दोस्तों वेवलेंथ सबसे कम जो होगी इसकी होगी, इसलिए दोस्तों आप देखोगे वायलेट बहुत ज्यादा फैल जाता है, इसलिए दोस्तों लाल गुलाब मत लेके जाना, ठीक है, क्योंकि लड़की समझेगी कि भाई ये तो डेंजर आदमी है, नहीं एक्सेप्ट होगा, ठीक है, हंसी मजाक वाली बातें, लेकिन दोस्तों ये ध्यान रखिएगा, ये याद करने का तरीका, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, बिरहोर डांस। क्या दोस्तों Birhor dance is a tribal folk dance from dash. Birhor नृत्य डैश का एक आदिवासी लोक नृत्य है, कहां का भाई? कर्नाटका, पंजाब, हिमाचल प्रदेश और झारखंड। कहां का है दोस्तों फटाफट से बताइए। चलिए यहां पे कह रहे सर होना चाहिए झारखंड, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, क्या झारखंड यहां पे करेक्ट आंसर होगा या फिर नहीं? तो दोस्तों जितने लोग झारखंड झारखंड कह रहे हैं दोस्तों उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, करेक्ट आंसर यहां पे झारखंड हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों कर्नाटका के कौन कौन से हैं डांस यहाँ पे? करगा, कौन से दोस्तों? करगा बहुत फेमस है। लंबी, क्या दोस्तों लंबी, ठीक है। उसके अलावा यक्षगान, क्या दोस्तों यक्षगान, और हुतरी, हुतरी डांस, हुतरी डांस भी कहाँ का है दोस्तों? कर्नाटका का है। पंजाब का कौन कौन सा दोस्तों? पंजाब की अगर हम बात करें तो पंजाब के दोस्तों यहाँ पे भंगड़ा, क्या दोस्तों भंगड़ा बहुत फेमस है, भंगड़ा, गिद्दा, क्या दोस्तों गिद्दा, ठीक है। गिद्दा के अलावा दाफ, क्या दोस्तों दाफ, यहीं का दोस्तों फेमस है। क्या भंगड़ा, भंगड़ा, गिद्दा, दाफ, ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है, ठीक है। और दोस्तों अगर हम हिमाचल प्रदेश की बात करें, बहुत बार पूछा गया है नाती डांस, कौन सा दोस्तों? नाती, झोरा, झोरा, ठीक है, ये दोस्तों आप लोगों से पूछा जाता है। दोस्तों पंजाब का एक और है धमन, क्या दोस्तों धमन, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। तो इन डांस को दोस्तों आपको याद रखना है जो आपसे बार-बार पूछे जाते हैं। दोस्तों झारखंड का एक दोस्तों झूमर, झूमर डांस भी बहुत फेमस है, ठीक है। झूमर दोस्तों घूमर नहीं कह रहा हूं, ना ही मैं झुमरा कह रहा हूं, ठीक है। झुमरा असम का है, घूमर कहां का है? राजस्थान का है, घुमरा उड़ीसा का है, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, अगला सवाल आपके लिए, Amjad Ali Khan is known for playing, Amjad Ali Khan इसको बजाने के लिए जाने जाते हैं। सरोड, सारंगी, सितार और तबला, फटाफट से बताइए। यहां पे कह रहे सर सरोड होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पे सरोड सरोड कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? सरोड हो जाएंगे, ठीक है। अच्छा, इनको दोस्तों पद्मा अवार्ड से सम्मानित किया गया था, पद्मा 2001 में। कौन से पद्मा अवार्ड से किया गया था फटाफट से बताएंगे जल्दी जल्दी से। पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री किससे किए गए थे जल्दी से बताइए। और तबला की बात करें दोस्तों, जाकिर जी का नाम, अल्लाह राखा, ठीक है, अल्लाह राखा, पंडित अनिंदो, किसका दोस्तों? पंडित अनिंदो जी का नाम रख, याद रखिएगा, पंडित अनिंदो जी का भी नाम कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है, ठीक है।
ठीक है, पद्मश्री नहीं दोस्तों, पद्म विभूषण से सम्मानित किए गए थे ये, पद्म विभूषण से, पद्मश्री से नहीं, पद्म विभूषण से 2001 में दोस्तों सम्मानित किए गए थे। इनको सम्राट कहा जाता है, क्या कहा जाता है? सरोड सम्राट। और यही दोस्तों सवाल पूछा गया था, सरोड सम्राट किसमें? सीजीएल टीयर वन में पूछा गया था कि सरोड सम्राट किसको कहते हैं? उस्ताद यहां पर अजमत अली जी को कहते हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे बढ़े। चलिए अगला सवाल, Which of the following coastal region in India receives rainfall from the north eastern monsoon? दोस्तों भारत में निम्न में से किस तटीय प्रदेश में उत्तर पूर्वी मानसून से वर्षा होती है? Gujarat coast, Coromandel coast, Konkan coast या फिर मालाबार कोस्ट? कहां से होती है दोस्तों, फटाफट से बताइए। यहां पे कह रहे सर बी ऑप्शन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों फटाफट से? तो दोस्तों जितने लोग यहां पर कोरोमंडल कोरोमंडल कह रहे हैं दोस्तों, उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर यहां पे हो जाएगा कोरोमंडल। अब देखिए दोस्तों, दक्षिण भारत हमारा पेनिनसुलर एरिया ऐसा है भारत का, ठीक है, ये पेनिनसुलर पार्ट है ना। पेनिनसुलर का मतलब क्या है दोस्तों? पेनिनसुलर का मतलब है जो तीन तरफ से पानियों से घिरा हो। तो दोस्तों आपको पता है ये भारत हमारा तीन तरफ से पानियों से घिरा है। यहाँ पे क्या है? अरेबियन सी है, यहाँ पे क्या है? बॉब, बे ऑफ बंगाल, और यहाँ पे आईओ, इंडियन ओशियन। ठीक है, अब देखिए दोस्तों यहां पर क्या है? वेस्टर्न, यहां पे अगर हम बात करें वेस्ट साउथ, साउथ वेस्ट इसको बोल दीजिए और इसको बोल दीजिए नॉर्थ ईस्ट बोल दीजिए। ठीक है, तो यहां से दोस्तों एक तो बनता है मानसून और दूसरा यहां से, तो मेन डिस्टर्बेंस जो होते हैं वेस्टर्न डिस्टर्बेंस इसको हम कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की तरह बारिश दोस्तों क्या होती है, यहां पे मानसून बनता है। और यह है वेस्टर्न घाट, यह है ईस्टर्न घाट। तो पहले वेस्टर्न घाट से होते हुए जाएंगे और केरला राज को यहां पे कवर करते हुए जाते हैं, ये याद रखिएगा। ठीक है, चले आगे चलिए। और दोस्तों अगर हम बात करते हैं तमिलनाडु, तमिलनाडु की, क्योंकि देखिए यहां पे नॉर्थ ईस्टर्न मानसून की बात किया है, ठीक है, नॉर्थ ईस्टर्न मानसून की बात करेगा तो कहां से? कोरोमंडल से। ठीक है, ये याद रखिएगा। चले आगे, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, former Tata Sons chairman and industrialist dash passed away on 4 September 2022। Tata Sons के पूर्व अध्यक्ष और उद्योगपति डैश का 4 सितंबर 2022 का निधन हो गया। किसका? रतन टाटा, नटराजन चंद्रशेखरन या फिर नौरोजी यहां पे, या फिर साइरस मिस्त्री। किसका हो गया दोस्तों? यहां पे कह रहे सर ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, यहां पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा या फिर नहीं? तो दोस्तों जितने लोग डी डी कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चले आगे की तरफ, बहुत बढ़िया। यहां पर क्या हो जाएगा? Option number D. अब दोस्तों पूछा जाता है कि बताइए टाटा ये कंपनी को कब फाउंड किया गया, तो इसको फाउंड किया गया था दोस्तों 1868 में। ठीक है, किसने किया था? जमशेद जी टाटा ने। फाउंडर कौन थे? जमशेद जी टाटा। ठीक है, जमशेद जी टाटा। अच्छा, हेडक्वार्टर कहां पे दोस्तों? हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में। कहां पे दोस्तों? मुंबई महाराष्ट्र में। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे बढ़े। चलिए दोस्तों 305 लोग लाइव है, फटाफट से एक बार शेयर करेंगे और इसको 350 के ऊपर लेके चलते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए, C Rajagopalachari led the salt Satyagraha in which of the following state. दोस्तों चक्रवर्ती राजागोपालचारी ने निम्नलिखित में से किस राज्य में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किया था? महाराष्ट्र, तमिलनाडु, राजस्थान और गुजरात। कहां पे किया था दोस्तों, फटाफट बताएंगे।
यहां पे कह रहे सर तमिलनाडु होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग यहाँ पे तमिलनाडु तमिलनाडु कह रहे हैं दोस्तों, उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चले आगे, बहुत बढ़िया। यहाँ पे क्या हो जाएगा? तमिलनाडु। अच्छा दोस्तों, ये कब से कब तक चली थी दोस्तों? तेरह अप्रैल से, तेरह अप्रैल से 28 अप्रैल तक। कब तक दोस्तों? 28 अप्रैल तक चली थी। कितने आदमी थे इसमें? कितने का आदमी थे कालिया? सौ आदमी थे, ठीक है, याद रखिएगा। कितने दोस्तों? सौ आदमी। सी राजा गोपालचारी, सी राजा गोपालचारी को दोस्तों भारत का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड दिया गया है। कौन सा? भारत रत्न। कौन सा दोस्तों? भारत रत्न दिया गया है। कब दिया गया था दोस्तों? भारत रत्न की शुरुआत उन्नीस सौ चौवन में हुई और उन्नीस सौ चौवन में ही सी राजा गोपालचारी जी को, सीवी रमन जी को, किसको दोस्तों? सीवी रमन जी को और सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को, तीन दोस्तों लोगों को दिया गया था यहाँ पे। क्या यहाँ पे दिया गया? भारत रत्न। ठीक है, आगे बढ़े। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, which of the following element is not, देखिए दोस्तों, not not included in the circular flow of income in a simple economy. दोस्तों एक साधारण अर्थव्यवस्था में आय के चक्रीय प्रवाह में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व शामिल नहीं है? Factor payment, goods and services, depreciation या स्पेंडिंग। जल्दी से बताइए यहां पे करेक्ट आंसर क्या होगा। यहां पे कह रहे सर सी होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे सर डी होना चाहिए। तो दोस्तों जितने लोग यहां पर सी सी कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहां पे? डेप्रिसिएशन। अब देखिए दोस्तों, अगर आप जीडीपी में से डेप्रिसिएशन माइनस कर दोगे तो एनडीपी आ जाएगा, ध्यान रखिएगा। ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट्स में से डेप्रिसिएशन माइनस करोगे यहां पे दोस्तों क्या आ जाएगा, जल्दी से बताइए यहां पे फटाफट से। और जीएनपी से जब माइनस कर दोगे डी, ठीक है, तो यहां पे क्या आ जाएगा दोस्तों आपका, यहां पे आ जाएगा एनएनपी, नेट नेशनल प्रोडक्ट आ जाएगा। ठीक है, ये याद रखिएगा, ये भी पूछा जाता है। ठीक है, अब उसके अलावा दोस्तों डेप्रिसिएशन होता क्या है दोस्तों, आपने फोन खरीद लिया दस हजार का, ठीक है, फॉर एग्जांपल दस हजार का। अब जैसे ही शोरूम से निकलोगे इसकी कॉस्ट दस हजार नहीं होगी, इस पे दोस्तों डेप्रिसिएशन लगेगा, हर साल दोस्तों इसकी कीमत कम होती चली जाएगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़े। अच्छा दोस्तों जीएसटी, जीएसटी कई बार पूछा जाता है कि जीएसटी दोस्तों कब लागू किया गया, तो दोस्तों एक जुलाई 2017 को किया गया, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। एक जुलाई को दोस्तों जीएसटी डे मनाते हैं, क्या मनाते हैं दोस्तों? जीएसटी डे मनाते हैं। ठीक है, कौन से संशोधन के तहत आया था? एक सौ एकवें संशोधन से आया था, संवैधानिक संशोधन से, ये याद रखिएगा। जीएसटी का full form goods and services tax, ये किस तरह का टैक्स है दोस्तों? इनडायरेक्ट टैक्स है। कैसा दोस्तों? इनडायरेक्ट टैक्स है। फादर ऑफ जीएसटी दोस्तों आपके एग्जाम में पूछा गया था, father of GST, father of GST दोस्तों कौन कहलाते हैं? अटल बिहारी वाजपेयी जी। कौन दोस्तों? अटल बिहारी वाजपेयी जी, ये भी आपको याद रखना है। विजय केलकर कमेटी दोस्तों इससे रिलेटेड है, किससे रिलेटेड है? विजय केलकर कमेटी, आपसे ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। अच्छा दोस्तों, अगर हम बात करें जीएसटी में कितने मेंबर होते हैं, तो थर्टी थ्री, तैंतीस मेंबर होते हैं, याद रखना है। ठीक है, चले आगे, चलिए तीन सौ बीस लोग हैं दोस्तों, फटाफट से चलते हैं आगे की तरफ। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, dash is celebrated as national science day in India. Bharat में डैश को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है, चौबीस जनवरी को, अट्ठाईस फरवरी, तेईस जनवरी या फिर आठ मार्च।
यहां पे कह रहे सर 28 फरवरी होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है दोस्तों, जितने लोग 28 फरवरी कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। चले आगे, बहुत बढ़िया। यहां क्या हो जाएगा दोस्तों? अरे किससे? भारत रत्न से सम्मानित किए गए। किससे दोस्तों? भारत रत्न से सम्मानित किए गए। अच्छा दोस्तों, यहाँ पे 8 मार्च को क्या मनाया जाता है दोस्तों? वुमेन्स डे। क्या दोस्तों? वुमेन्स डे मनाया जाता है। अब आपको बताना है नेशनल गर्ल चाइल्ड डे कब मनाते हैं हम लोग? नेशनल गर्ल चाइल्ड डे कब मनाया जाता है, ये आप लोग फटाफट से कमेंट करके बता दीजिए। नेशनल गर्ल चाइल्ड डे फटाफट से बताएंगे। यहां पे 24 जनवरी कह रहे हैं, तो दोस्तों जितने लोग 24 जनवरी कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? 24 जनवरी। क्या होगा? 24 जनवरी, ये याद रखिएगा। ठीक है, अच्छा दोस्तों, यहां पे अगर आपसे पूछे स्पोर्ट्स डे कब मनाया जाता है, तो स्पोर्ट्स डे दोस्तों सिंपल सा, स्पोर्ट्स डे 29 अगस्त को मनाते हैं। किसको याद रखते हुए? ध्यानचंद जी को। ठीक है, ध्यानचंद जी को, मेजर ध्यानचंद जी को याद रखते हुए। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा दोस्तों। यहां पर पूछा जा रहा है who reviews the distribution of revenues between the state and the local governments on the one hand and between rural and urban local governments on the other. एक और राज्य और स्थानीय सरकारों के बीच और दूसरी ओर ग्रामीण और शहरी स्थानीय सरकारों के बीच राजस्व वितरण की समीक्षा कौन करता है? District finance commission, union finance commission, state finance commission या फिर जिला परिषद। कौन करता है दोस्तों? यहां पे कह रहे सर सी होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे? तो दोस्तों जितने लोग यहाँ पे सी सी कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सी यहाँ पे स्टेट फाइनेंस कमीशन। अच्छा दोस्तों, कई बार पूछा जाता है दोस्तों फाइनेंस कमीशन दोस्तों किस तरह की बॉडी है, तो फाइनेंस कमीशन दोस्तों कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, हमारी संवैधानिक निकाय है। क्यों दोस्तों संवैधानिक निकाय है? क्योंकि दोस्तों ये हमारे संविधान में मेंशन है अनुच्छेद 280 में। किसमें दोस्तों? 280 में। पहले दोस्तों फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे दोस्तों, फाइनेंस कमिश्नर कौन थे? तो केसी नियोगी। ठीक है, फर्स्ट फाइनेंस कमिश्नर जो थे वो केसी नियोगी थे। ठीक है, और दोस्तों अगर हम बात करें अभी करंट में कौन है दोस्तों, फिफ्टींथ फाइनेंस कमिश्नर है एन के सिंह। कौन दोस्तों? एन के सिंह जी हैं, ये भी याद रखिएगा, पूछा जाता है। फाइनेंस मिनिस्टर कौन है दोस्तों अभी? निर्मला सीतारमन जी। कौन दोस्तों? निर्मला सीतारमन जी दोस्तों फाइनेंस मिनिस्टर हैं, ये भी याद रखना है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते दोस्तों अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, who is the author of the book titled winning the inner battle bringing the best version of you in you to cricket. Winning the inner battle bringing the best version of you to cricket नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Kane Williamson, Brett Lee, David Warner और शेन वॉटसन। किसकी है दोस्तों? यहां पे कह रहे सर शेन वॉटसन होने चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे?
ठीक है दोस्तों, जितने लोग शेन वॉटसन शेन वॉटसन कह रहे हैं उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा शेन वॉटसन। अब देखिए दोस्तों, प्लेइंग इट माई वे, ध्यान से देखते जाइएगा दोस्तों, ये सारे क्रिकेटर की किताबें हैं। प्लेइंग इट माई वे ये किसकी है दोस्तों? बहुत फेमस है, सचिन तेंदुलकर जी की। ठीक है, a century is not enough, कौन सी दोस्तों? A century is not enough, ये किसकी है दोस्तों? सौरव गांगुली जी की। किसकी दोस्तों? सौरव गांगुली जी की। स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट, क्या दोस्तों? स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट, ये किसकी है दोस्तों? कपिल देव जी की है। किसकी दोस्तों? कपिल देव जी की है और ये एग्जाम में पूछी जा चुकी है। ठीक है, बिलीव, बिलीव किसकी है दोस्तों? बिलीव है दोस्तों सुरेश रैना जी की। किसकी दोस्तों? सुरेश रैना जी की है। ठीक है, नो स्पिन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, नो स्पिन किसकी है? शेन वॉर्न की है। किसकी दोस्तों? शेन वॉर्न की है। ठीक है दोस्तों, गेम चेंजर, गेम चेंजर पूछा जा चुका है आपके एग्जाम में। गेम चेंजर किसकी है? शाहिद अफरीदी की। किसकी दोस्तों? शाहिद अफरीदी की है। ठीक है, द टेस्ट ऑफ माय लाइफ, क्या दोस्तों? The test of my life ये किसकी है दोस्तों? The test of my life ये दोस्तों है युवराज सिंह की। किसकी दोस्तों? युवराज सिंह की है। ठीक है दोस्तों, टाइमलेस स्टील, क्या दोस्तों? टाइमलेस, टाइमलेस स्टील ये किसकी है दोस्तों? राहुल द्रविड़ की है। किसकी दोस्तों? राहुल द्रविड़ की है। ठीक है, वाइड एंगल, वाइड एंगल ये किसकी है दोस्तों? ये है अनिल कुंबले जी की। किसकी दोस्तों? अनिल कुंबले जी की है। तो दोस्तों ऐसे बहुत सारे खिलाड़ी हैं दोस्तों आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, चलिए, प्रिंसटन, धनंजय, अंकित, सुमित, बहुत बढ़िया दोस्तों। यहाँ पे हम 320 लोग लाइव है और दोस्तों लाइक सिर्फ 199, ऐसा क्यों? फटाफट इसको भी 300 की तरफ लेके चलते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, PM Modi commissioned the first indigenous aircraft carrier dash on second September 2022 at Kochi Shipyard Limited in Kochi. दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2 सितंबर 2022 को कोची, कोची में कोची शिपयार्ड लिमिटेड में पहले स्वदेशी विमानवाहक पोत को कमीशन किया है। आईएनएस विक्रांत, आईएनएस अरिहंत, आईएनएस विशाल और यहाँ पे अरिघात। जल्दी बताइए। विक्रांत, विक्रांत, विक्रांत। तो दोस्तों बिल्कुल यहाँ पे आईएनएस विक्रांत दोस्तों एसएससी सीजीएल टीयर वन में ये सवाल पूछा गया है, ये याद रखिएगा। कौन सा एयरपोर्ट है जिसको ग्रीन एयरपोर्ट का दर्जा दिया गया है? ठीक है, ये क्वेश्चन पूछ लिया गया है। तो ग्रीन एयरपोर्ट दोस्तों कोची एयरपोर्ट, क्या दोस्तों कोची एयरपोर्ट को दोस्तों ग्रीन एयरपोर्ट का दर्जा दिया गया है क्योंकि दोस्तों ये पूरा का पूरा सोलर पावर पे वर्क कर रहा है, ये याद रखिएगा। सबसे ज्यादा दोस्तों इंटरनेशनल एयरपोर्ट की डेंसिटी कहां पर है सबसे ज्यादा? तो केरला में। केरला में सबसे ज्यादा दोस्तों आपको इंटरनेशनल एयरपोर्ट देखने को मिल जाएंगे, ये आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। वेरी गुड, यहाँ पे गौरव, रिम्पा, डिवाइन, सुमित, अमन, ज्योतिर्मय, बहुत बढ़िया।
चलिए आगे की तरफ चलिए। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा दोस्तों, which countries scientist have developed a novel mechanism to inactive SARS CoV two in July 2022? जुलाई 2022 में किस देश के वैज्ञानिकों ने सार्स कोव टू को निष्क्रिय करने के लिए एक नया तंत्र विकसित किया है? चाइना, जर्मनी, इंडिया, फ्रांस। जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर चाइना होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? तो दोस्तों जितने लोग यहां पर चाइना चाइना कह रहे हैं दोस्तों, उनका यहां पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल यहां पे गलत हो जाएगा। करेक्ट आंसर दोस्तों अपना प्यारा Bharat, India is the correct answer. Option number C यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल, you want to be able to restrict values allowed in a cell and need to create a drop down list of value from which user can choose which feature should you use. देखिए दोस्तों कंप्यूटर का सवाल है, ठीक है। कंप्यूटर आपके CHSL में पूछा जाएगा, ये याद रखिएगा, और खासकर TA2 में तो अलग से उसका दोस्तों सेक्शन ही है, ठीक है। आप किसी से, सेल में अनुमत मानों की प्रतिबिंबित करने में सक्षम होने चा, होना चाहते हैं और उन मानों की ड्रॉप डाउन सूची बनाने की आवश्यकता है जिसे उपयोगकर्ता चुन सकते हैं, आपको किस सुविधा का उपयोग करना चाहिए? Protect worksheet, conditional formatting, allow user edited range या डाटा वैलिडेशन। दोस्तों ये एमएस एक्सेल का सवाल है, ठीक है। तो यहां पे दोस्तों सी सी कह रहे तो दोस्तों करेक्ट आंसर होगा option number four, data validation का इस्तेमाल करना होगा आपको, ठीक है। चलिए अगला question, Which of the following cities was a great center of trade, religion and culture and became the second capital of the Gupta Empire? निम्नलिखित में से कौन सा शहर व्यापार, धर्म और संस्कृति को एक बड़ा केंद्र था और गुप्त साम्राज्य की दूसरी राजधानी बन गया? पाटलिपुत्र, बनारस, उज्जैन और कौशाम्बी। क्या होगा दोस्तों? चलिए दोस्तों यहाँ पे कह रहे sir D option, D option, तो कुछ लोग कह रहे सर पाटलिपुत्र, दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा उज्जैन, ठीक है। उज्जैन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। जी हाँ, सी जितने लोग कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया, यहाँ पे करेक्ट आंसर सी होगा। आगे बढ़े, अब देखिए दोस्तों यहाँ पे गुप्ता डायनेस्टी की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। किसकी दोस्तों? गुप्ता डायनेस्टी। गुप्ता डायनेस्टी को दोस्तों क्लासिकल डायनेस्टी भी कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? क्लासिकल डायनेस्टी, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों क्या कहा जाता है? गोल्डन पीरियड भी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? Golden period. अब दोस्तों पूछा जाता है किसने फाउंड किया, फाउंडर पूछे जाते हैं। फाउंडर दोस्तों अगर हम बात करें तो श्रीगुप्त ने, किसने दोस्तों? श्रीगुप्त ने किया था, ठीक है। लास्ट किंग दोस्तों पूछे जाते हैं, लास्ट किंग विष्णुगुप्त थे। कौन दोस्तों? विष्णुगुप्त थे, ठीक है। श्रीगुप्त के दोस्तों पुत्र कौन थे? घटोत्कच। कौन दोस्तों? घटोत्कच इनके दोस्तों पुत्र थे, ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं यहाँ पे चंद्रगुप्त वन, इनको दोस्तों कौन सा टाइटल दिया गया था? महाराजाधिराजा। क्या दोस्तों? महाराजा धी राजा का टाइटल दिया गया था, ये कई बार पूछा जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद दोस्तों अगर आपसे पूछा जाएगा चंद्रगुप्त टू को कौन सा टाइटल दिया गया?
विक्रम आदित्य। किसका दोस्तों? विक्रम आदित्य का टाइटल दिया गया, ठीक है। समुद्रगुप्त, क्या दोस्तों समुद्रगुप्त को दोस्तों कौन सा टाइटल दिया गया या फिर क्या नाम से जाने जाते थे? तो इंडियन नेपोलियन। क्या दोस्तों? इंडियन नेपोलियन। लेकिन दोस्तों ये नाम किसने दिया था? ये वी ए स्मिथ ने यूज किया था ये टर्म, ठीक है, वी ए स्मिथ। ये भी सवाल याद रखिएगा, पूछा जाता है। दोस्तों अगर हम बात करें नालंदा यूनिवर्सिटी, नालंदा यूनिवर्सिटी जो बिहार में है, बड़ी फेमस यूनिवर्सिटी, वो किसके द्वारा बनाई गई? कुमार गुप्त के द्वारा बनाई गई। किसके द्वारा दोस्तों? कुमार गुप्त के द्वारा बनाई गई, ये याद रखना है, ठीक है। चलें आगे, वेरी गुड। ज्योतिर्मय, निहारिका, डिवाइन, अमन, रंजू, प्रेमजी, रितिका, बाप रे इतनी जल्दी जल्दी सबके आंसर आ रहे हैं भाई, नाम भी बड़े तेजी से जा रहे हैं। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते दोस्तों, अगला सवाल आपके लिए, which of the following cities was, ये तो हो चुका है ना। चलिए, each table appear as a spreadsheet grid called. दोस्तों प्रत्येक टेबल और स्प्रेडशीट ग्रिड के रूप में प्रस्तुत होती है जिसे डैश कहते हैं। कंप्यूटर का सवाल, रिकॉर्ड, डाटा शीट, क्वेरीज या फिर टेबल। ये भी दोस्तों एमएस एक्सेल से ही है। डाटा शीट कह रहे हैं कुछ लोग बी, कुछ लोग सी, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? करेक्ट आंसर होगा डाटा शीट, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा दोस्तों? डाटा शीट यहाँ पे करेक्ट होगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे दोस्तों, in 1904 the Servant of India Society was form by. दोस्तों 1905 में सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी का गठन किसने किया? श्यामाजी कृष्णा वर्मा ने, गोपाल कृष्ण गोखले ने, दादा भाई नारोजी या फिर दोस्तों महात्मा गांधी जी ने। किसने किया दोस्तों? यहाँ पे कह रहे सर दादा भाई नारोजी जी ने किया, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर? ठीक है दोस्तों, जितने लोग यहाँ पर दादा भाई नारोजी जी कह रहे हैं उनका गलत आंसर हो जाएगा। यहाँ पे करेक्ट आंसर होंगे दोस्तों गोपाल कृष्ण गोखले जी, ठीक है। और ये दोस्तों पॉलिटिकल गुरु थे, ठीक है, पॉलिटिकल गुरु थे किसके? महात्मा गांधी जी के। किसके दोस्तों? महात्मा गांधी जी के थे, ठीक है, मोहनदास करमचंद गांधी, ठीक है। अच्छा दोस्तों, गोपाल कृष्ण गोखले के कौन थे दोस्तों गुरु? एम जी रनाडे थे। कौन दोस्तों? एम जी रनाडे थे इनके गुरु, ये याद रखिएगा, ये भी कई बार पूछा जाता है, ठीक है। अगर मैं 1905 की बात करता हूं दोस्तों, आपको याद होगा 1905 में बंगाल विभाजन की बात हुई थी। किसकी दोस्तों? बंगाल पार्टीशन की बात हुई थी। किसके समय में? कर्जन के समय में, ठीक है, लॉर्ड कर्जन के समय में बात हुई थी, ठीक है। और इसको दोस्तों अपोज करने के लिए आपको याद होगा सात अगस्त, सात अगस्त 1905 को स्टार्ट किया गया था स्वदेशी मूवमेंट, ठीक है। स्वदेशी मूवमेंट ये भी पूछा जाता है आपसे, स्वदेशी मूवमेंट की शुरुआत कब हुई? तो दोस्तों वो हुई थी 1905 में। और दोस्तों 1905 इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस वर्ष में दोस्तों महात्मा गांधी जी ने एक किताब लिखी थी जिसका नाम था हिंद स्वराज। क्या था? हिंद स्वराज था। जब वो दोस्तों इंग्लैंड से, कहां से दोस्तों? इंग्लैंड से अफ्रीका जा रहे थे शिप में, तब उन्होंने दोस्तों इस किताब को लिखा था हिंद स्वराज, ठीक है। आगे बढ़े, वेरी गुड लोबजैंग, सुमित, सुप्रभा, धनंजय। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते दोस्तों, अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, dash is the only non metal placed with alkali metal. Dash क्षार यहाँ पे धातुओं के साथ रखा जाने वाला एकमात्र अधातु है, कौन सा? फ्रांसियम, हाइड्रोजन, रुबिडियम और कैल्शियम। जल्दी से बताइए, फटाफट से बताएंगे।
यहां पे बी ऑप्शन, बी ऑप्शन, तो दोस्तों करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? हाइड्रोजन करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों देखिए हाइड्रोजन फर्स्ट ग्रुप में है, ठीक है, फर्स्ट ग्रुप में, और फर्स्ट ग्रुप में दोस्तों क्या है? अल्कली मेटल्स हैं, ठीक है। सेकंड ग्रुप में क्या है? Alkaline earth metal. Second group में क्या है? अल्कलाइन अर्थ मेटल है, ठीक है। देखिए दोस्तों फर्स्ट और सेकंड ग्रुप में आपको मेटल मिलेंगे, लेकिन ये हाइड्रोजन ऐसा बदमाश है ना कि दोस्तों वो एक स्टूडेंट बदमाश होता है ना जो सारे फीमेल्स के बीच में जाके बैठ जाता है, वो ये है, हाइड्रोजन है, ठीक है। अच्छा ये दोस्तों किसके द्वारा खोजा गया था? हेनरी कैवेंडिश के द्वारा। किसके द्वारा? हेनरी कैवेंडिश के द्वारा खोजा गया था, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, वेरी गुड, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों, in 1956 Miss Amrita Pritam became the first woman to win the Sahitya Akademi Award, ठीक है, for her long poem Suneh sorry Sunehade in which year she receives Padma Vibhushan. दोस्तों 1956 में सुश्री अमृता प्रीतम अपनी लंबी कविता सुनेहादे के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार जीतने वाली महिला बनी, जिन्हें किस वर्ष पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया? 2002, 2004, 2006, 2008। कब दिया गया दोस्तों? 2004 कह रहे हैं, तो दोस्तों यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? 2004 is the correct answer. अब देखिए दोस्तों क्या पूछा जाता है, संगीत नाटक अकेडमी की स्थापना कब हुई, ये पूछा जाता है। संगीत नाटक अकेडमी की आ, दोस्तों स्थापना कब हुई, तो ये हुई थी 1953 में हुई थी क्या दोस्तों? एक बार कंफर्म तो कर दीजिए, यस कर देंगे आप, मतलब अगर ये सही है तो, तो फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है, उन्नीस सौ तिरपन, ओके। अच्छा दोस्तों इसके बाद दोस्तों मैं आपको बता दूं, पद्मा अवार्ड जो होते हैं ना दोस्तों, ये हर साल दिए जाते हैं 26 जनवरी को, ठीक है। कौन देते हैं? राष्ट्रपति, मतलब प्रेसिडेंट देते हैं। सबसे ऊपर दोस्तों कौन सा होता है? पद्म भूषण होता है, फिर होता है पद्म विभूषण, फिर होता है पद्मश्री। अच्छा 2021 में कितने लोगों को दिए गए थे? 119 लोगों को दिए गए थे। 2022 में कितने लोगों को दिए गए? 128 लोगों को दिए गए। पद्म भूषण 4 लोगों को दिया गया, पद्म विभूषण 7 लोगों को, और पद्मश्री दोस्तों 117 लोगों को। काउंट कर लेंगे तो 128 हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे बढ़े। Very good Ratnakar, Princeton, Shashank, Premji, Meera, Vivek, Sumit, बहुत बढ़िया झांसी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, the PURA provision of urban amenities to rural areas model was advocated by dash. दोस्तों प्यूरा ग्रामीण क्षेत्रों में शहरी सुविधा प्रदान करना मॉडल का दोस्तों वकालत की गई थी किसके द्वारा? एपीजे अब्दुल कलाम, मनमोहन सिंह, लाल कृष्ण आडवाणी और राजीव गांधी। किसके द्वारा दोस्तों? यहां पे कह रहे सर एपीजे अब्दुल कलाम जी होने चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? तो दोस्तों जितने लोग एपीजे अब्दुल कलाम जी कह रहे हैं दोस्तों उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहां पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? एपीजे अब्दुल कलाम जी। दोस्तों ये ग्यारहवें इलेवेंथ प्रेसिडेंट थे भारत के, ठीक है। उससे भी पहले दोस्तों ये साइंटिस्ट, इनको दोस्तों मिसाइल मैन के नाम से जानते थे, ठीक है। अगर इनकी फेमस किताबें की बात करें दोस्तों तो इंडिया 2020, ठीक है, टारगेट 3 मिलियन, क्या दोस्तों target 3 million million, turning point, क्या दोस्तों टर्निंग पॉइंट, ठीक है, टर्निंग पॉइंट। और क्या दोस्तों इनसी विंग्स ऑफ फायर, क्या दोस्तों विंग्स ऑफ फायर, ये सब दोस्तों इनकी इंपॉर्टेंट किताबें हैं दोस्तों, ठीक है, जो आपके एग्जाम पूछी जाती है। दोस्तों 320 लोग लाइव हैं, लेकिन लाइक सिर्फ 232, फटाफट से इसको 300 के ऊपर लेके चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, सूरज कुंड मेला, ध्यान से देखिएगा, Suraj Kund Mela celebrated in which state of India which showcases the richness and diversity of handicraft, handloom and cultural fabric of India and is the largest craft fair of the world. Suraj Kund Mela Bharat के किस राज्य में मनाया जाता है जो भारत के हस्तशिल्प, हथकरघा और संस्कृति ताने बाने की समृद्धि और विविधता को प्रदर्शित करता है तथा यह दुनिया का सबसे बड़ा शिल्प मेला है? हरियाणा में, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में और उत्तर प्रदेश में। कहां पे मनाया जाता है दोस्तों? तो यहां पे कह रहे सर हरियाणा होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहेंगे? तो दोस्तों जितने लोग हरियाणा हरियाणा उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। सूरज कुंड जो है दोस्तों यहाँ पे झील भी है, याद रखिएगा, हरियाणा यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। हरियाणा कैपिटल क्या है दोस्तों? चंडीगढ़ है। क्या दोस्तों? चंडीगढ़ है। यहाँ का दोस्तों एक डांस पूछा गया था एग्जाम में, लूर डांस। कौन सा दोस्तों? लूर डांस, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर अगर हम बात करें सुल्तानपुर नेशनल पार्क भी है। कौन सा दोस्तों? सुल्तानपुर नेशनल पार्क है हरियाणा में, याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। चलिए अगला सवाल दोस्तों, The 2022 Commonwealth Game in Birmingham concluded on 8 August 2022. What is the rank of India in the medals tally? Birmingham में दोस्तों 2022 राष्ट्रमंडल खेल 8 अगस्त 2022 को संपन्न हुए। पदक तालिका में भारत का स्थान क्या था? पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। कौन सा रैंक था दोस्तों भारत का? यहां पे कह रहे सर फोर्थ होना चाहिए, डी ऑप्शन, ओके। तो दोस्तों जितने लोग यहां पे फोर फोर कह रहे हैं दोस्तों उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। अब देखिए दोस्तों कॉमनवेल्थ का पोस्टमार्टम कर देंगे, बड़ा परेशान कर दिया, हर एग्जाम में पूछ लेता है कुछ ना कुछ। चलिए कर देते पोस्टमार्टम। सबसे पहले तो हम बात करेंगे कॉमनवेल्थ गेम दोस्तों सबसे पहले कहां खेला गया, तो 1930 में हैमिल्टन कनाडा में खेला गया था पहली बार, ठीक है। ये अब हो गया पहली बार का, आगे बात बाद में करेंगे। 2022 की बात करें तो ये कहां पर हुआ? बर्मिंघम। बर्मिंघम कहां पे दोस्तों? इंग्लैंड में, है ना, ठीक है। कौन सा संस्करण था? 22वां संस्करण था, याद रखिएगा। इसका दोस्तों मैस्कट शुभांकर क्या था दोस्तों? मैस्कट पैरी द बुल था। क्या दोस्तों? पैरी द बुल था, ठीक है। अगर मैं बात करता हूं कॉमनवेल्थ की दोस्तों तो ओपनिंग सेरेमनी हुई होगी। ओपनिंग सेरेमनी में किसी ने तो फ्लैग पकड़ा होगा और वो फ्लैग किसने पकड़ा था? पीवी सिंधु जी और मनप्रीत सिंह जी। कौन दोस्तों? पीवी सिंधु और मनप्रीत जी ने पकड़ा था, ठीक है। अच्छा दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे फर्स्ट रैंक किसकी आई? फर्स्ट रैंक ऑस्ट्रेलिया की आई थी। किसकी दोस्तों? ऑस्ट्रेलिया की आई थी। इंडिया की अभी आपने बताया फोर्थ रैंक आई। कौन सी दोस्तों? फोर्थ रैंक आई। कितने मेडल जीते भारत ने टोटल? इकसठ मेडल, ठीक है। फिर आपसे पूछेंगे स्वर्ण पदक कितने जीता? 22 हमने जीते थे। सिल्वर कितने जीते? 16 जीते। और ब्रॉन्ज कितने जीते दोस्तों? 23 जीते। काउंट करेंगे तो कितना आ जाएगा? इकसठ आ जाएगा। अब आपको बताना है दोस्तों पहला स्वर्ण पदक खाता किसने खोला था? मीराबाई चानू ने, ठीक है। किसने खोला, खोला था दोस्तों? मीराबाई चानू ने दोस्तों सबसे पहला स्वर्ण पदक जीता था कॉमनवेल्थ गेम 2022 में, वेट लिफ्टिंग, भारोत्तोलन जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं, ठीक है दोस्तों। इन्होंने 201 किलो दोस्तों उठाया था, 201 किलोग्राम का, ये याद रखिएगा। कि कौन सी केजी कैटेगरी से? 49 केजी कैटेगरी से, ठीक है, याद रखेंगे। चले आगे, चलिए तो दोस्तों इतने सवाल बन सकते हैं, वैसे तो अभी बनने को तो और भी बन सकते हैं, लेकिन जो आपके लिए इंपॉर्टेंट दोस्तों इतने तो हैं ही, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन, हाँ 2026 बिल्कुल ऑस्ट्रेलिया में होगा, है ना। 2018 लीजिए, 2018 भी देख लीजिए दोस्तों, ये आपके सीजीएल टीयर वन में पूछा था, ये कहां पर हुआ था? Gold Coast, Gold Coast Queensland में, ठीक है। और 2026 का कहां पर होगा? ऑस्ट्रेलिया, आपने बता दिया, ठीक है। अगला question, which state has secured the first rank, क्या दोस्तों first rank in PM Atmanirbhar Nidhi scheme, जिसको हम लोग स्वनिधि स्कीम कहते हैं, by approving the highest number of loans under the scheme in the country. किस राज्य सरकार ने पीएम आत्मनिर्भर निधि योजना स्वनिधि योजना में योजना के तहत सबसे अधिक ऋणों को मंजूरी देकर देश में पहला स्थान प्राप्त किया है? मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड और उत्तर प्रदेश। कौन सा दोस्तों? यहां पे कह रहे सर यूपी होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों, यूपी करेक्ट होगा या फिर नहीं होगा? तो दोस्तों जितने लोग यूपी कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चले आगे की तरफ, बहुत बढ़िया, यहां पे हो जाएगा यूपी। अच्छा दोस्तों यूपी की अगर मैं बात करता हूं दोस्तों, इसकी कैपिटल क्या है? लखनऊ है। कि दोस्तों लखनऊ है। लखनऊ कौन से नदी के किनारे है? गोमती, गंगा नदी मत बोल दीजिएगा, ठीक है। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे यूपी में ही बहुत फेमस फेमस डांसेस हैं, जैसे कि कथक, क्या दोस्तों कथक, नौटंकी, क्या दोस्तों बड़े नौटंकी होते हैं ना नौटंकी बाज, याद करने का तरीका यूपी वाले नौटंकी है ना। चलिए अच्छा, रामलीला, क्या दोस्तों रामलीला, रासलीला, ठीक है रासलीला, ये सब दोस्तों कहां पर परफॉर्म, कजरी, कजरी, ये सब दोस्तों यूपी में, ठीक है। यूपी में दोस्तों एक राष्ट्रीय उद्यान है, मात्र एक राष्ट्रीय उद्यान, दुधवा नेशनल पार्क। कौन सा दोस्तों? दुधवा नेशनल पार्क है। दोस्तों भारत का सबसे बड़ा आर्टिफिशियल डैम जो है गोविंद सागर, ठीक है, वो कहां पर है? गोविंद सागर यहीं पे है क्या दोस्तों? जल्दी से बताइए, यस और नो, ये होमवर्क रहेगा आपके लिए, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा दोस्तों आपसे क्या पूछा जाएगा? लोकसभा सीट सबसे ज्यादा 80, राज्यसभा सीट सबसे ज्यादा 31, यहाँ के सीएम भैया योगीनाथ जी, कौन ही भूलेगा इनका नाम, ठीक है। अच्छा, यहाँ के गवर्नर, गवर्नर देखिए, गवर्नर सभी लोग कमेंट करके बताइए फटाफट से, लाइव चैट में गवर्नर बताएं, गवर्नर कौन है फटाफट से, ठीक है। <laughs> चलिए तो यहाँ पे बहुत बढ़िया आनंदी बेन पटेल बोल रहे हैं, ठीक है, आनंदी बेन पटेल जी जितने लोग बोल रहे हैं दोस्तों उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऐसी बात नहीं है दोस्तों, यूपी वाले कैसे दोस्तों नाम नहीं खराब होना चाहिए, है ना, सारे राज्य बराबर हैं, कोई ऐसा नहीं है, सब मिलजुल कर हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, लेकिन उससे पहले फटाफट से एक बार क्या करेंगे सभी लोग, फटाफट से लाइक और शेयर करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, what is the rank of India at the fifteenth international olympiad and astronomy and astrophysics IOAA 2022? पंद्रहवें अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी ओलंपियाड में भारत ने पदक तालिका में कौन सा स्थान हासिल किया है? सिक्स्थ, फोर्थ, सेकंड और थर्ड, कौन सा रैंक प्राप्त किया दोस्तों?
जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर होना चाहिए सिक्स्थ, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों यहां पे करेक्ट आंसर? तो दोस्तों जितने लोग यहां पर सिक्स कह रहे हैं उनका गलत आंसर होगा दोस्तों, यहां पे थर्ड रैंक करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहां पे क्या हो जाएगा? Third rank. अच्छा, पहली रैंक किसकी आई दोस्तों? First rank, first rank, first rank आई है दोस्तों ईरान की। किसकी दोस्तों? ईरान की, वो भी कितने गोल्ड के साथ? पांच गोल्ड के साथ, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे। हाँ, थर्ड रैंक भारत की है दोस्तों, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़े। चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए दोस्तों, the operating system creates two operation dash and dash for using disk space to hold its file and folder, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम अपनी फाइलों और फोल्डरों को रखने के लिए डिस्क स्थान का उपयोग करने के लिए दो ऑपरेशन डैश और डैश बनाता है, partitioning, logical formatting, swap space caching, ठीक है, caching, logical formatting, logical formatting, swap space creation. क्या बनाता है दोस्तों? यहां पे बी ऑप्शन कह रहे हैं, तो दोस्तों यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? करेक्ट आंसर को A option, partitioning and logical formatting करता है, ठीक है। चलिए अगला question, which of the following is an input device. बहुत ही सिंपल सा सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस है? क्या वो डिजिटल कैमरा है, प्रिंटर है, प्रोजेक्टर है या फिर मॉनिटर है? फटाफट से बताइए, इनपुट डिवाइस आपसे पूछा गया है दोस्तों। यहां पर ए ऑप्शन कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? ठीक है, तो दोस्तों जितने लोग ए ए ऑप्शन कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर होगा डिजिटल कैमरा जो है दोस्तों वो इनपुट डिवाइस है, बाकी सारे के सारे आउटपुट डिवाइस, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, Cheraw dance, Cheraw dance is a traditional dance form of which state? Cheraw नृत्य जो है वो किस राज्य की एक पारंपरिक नृत्य है? असम, मिजोरम, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। फटाफट से बताइए चिराव डांस। यहां पे कह रहे सर होना चाहिए B option, okay, Mizoram, Mizoram, तो दोस्तों करेक्ट आंसर होगा मिजोरम। मिजोरम की कैपिटल क्या है दोस्तों? ऐजवाल है। क्या दोस्तों? ऐजवाल है। मिजोरम में दोस्तों फॉरेस्ट डेंसिटी सबसे ज्यादा है। क्या दोस्तों? घनत्व जो है दोस्तों सबसे ज्यादा है, वन घनत्व, ठीक है, याद रखिएगा। असम की कैपिटल दिसपुर, सिक्किम की गैंगटॉक और अरुणाचल प्रदेश की ईटानगर। अगला क्वेश्चन दोस्तों, which of the following Indian politician has written the book called Pride, Prejudice and Punditry? दोस्तों निम्नलिखित में से किस रा, भारतीय राजनेता ने प्राइड, प्रिजुडिस एंड यहाँ पे पंडितरी नामक पुस्तक किसने लिखी है? शशि थरूर, कमलनाथ, कपिल सिब्बल और सुब्रमण्यम स्वामी। यहां पर ए ऑप्शन कह रहे, कुछ लोग डी ऑप्शन कह रहे दोस्तों करेक्ट आंसर यहां पे हो जाएगा शशि थरूर जी। दोस्तों शशि थरूर जी यहां पे हो जाएंगे, ठीक है। शशि थरूर जी की दोस्तों और फेमस किताबें भी हैं, एन एरा ऑफ डार्कनेस, कौन सी दोस्तों? एन एरा ऑफ डार्कनेस, ठीक है। और कौन सी? पैराडॉक्सियल, पैराडॉक्सियल प्राइम मिनिस्टर, Kerala God's own country, ठीक है, केरला गॉड्स ओन कंट्री, ये भी आपको याद रखना है, पूछा जाता है, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे, चलिए अगले सवाल बढ़ते हैं। Very good Ritika, Shashank, Aditya, bad boy, Meera, Niharika, बहुत बढ़िया। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, dash produces energy in plant using the respiratory system. Dash श्वसन तंत्र का उपयोग कर पादप कोशिकाओं में ऊर्जा का उत्पादन करता है। न्यूक्लियस, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम और क्लोरोप्लास्ट। कौन करता है दोस्तों, फटाफट से बताएंगे। हाँ, accidental prime minister Sanjay Baru ji की है, लेकिन पैराडॉक्सिकल प्राइम मिनिस्टर किसकी है दोस्तों, वो शशि थरूर जी की है, ठीक है। यहां पे दोस्तों जितने लोग कह रहे हैं सर होना चाहिए माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया, उनका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यहां पे करेक्ट आंसर होगा। माइटोकॉन्ड्रिया को दोस्तों क्या कहा जाता है, power house of the cell. क्या कहते हैं दोस्तों, power house of the cell कहते हैं, power house of the cell, ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा दोस्तों, अगर माइटोकॉन्ड्रिया की अगर हम बात करें किस फॉर्म में एनर्जी प्रिपेयर करता है, एटीपी, एडोसिनिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। न्यूक्लियस की खोज किसने की थी दोस्तों, रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। किसने दोस्तों, रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। किस वर्ष में की थी, 1804 में किया था, ठीक है। सेल की खोज किसने की थी दोस्तों, रॉबर्ट हुक ने की थी। किसने दोस्तों, रॉबर्ट हुक ने। कब किया था, 1665 में, ठीक है। राइबोसोम को क्या कहा जाता है दोस्तों, प्रोटीन फैक्ट्री, इसको कहते हैं प्रोटीन फैक्ट्री कहा जाता है, ठीक है। अच्छा, सुसाइडल बैग किसे कहते हैं दोस्तों, सुसाइडल बैग कई बार पूछा जाता है, सुसाइडल बैग तो वो हो जाता है लाइसोसोम। क्या होता है दोस्तों, लाइसोसोम होता है, याद रखेंगे। अच्छा, आपके एग्जाम में क्या पूछा गया था सीजीएल टीयर 1 में कि बताइए जो प्लांट के सेल वॉल होते हैं, पादप सेल वॉल होते हैं, वो किसके बने होते हैं, तो वो सेलुलोज और पैक्टिन के ही तो बने होते हैं, सेलुलोज एंड पैक्टिन। सेलुलोज लेकिन ऑप्शन में था, पैक्टिन नहीं था, तो सेलुलोज लगा सकते थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, who among the following wrote famous book power of the mind. दोस्तों निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध पुस्तक पावर ऑफ the mind लिखी है? महात्मा गांधी, स्वामी विवेकानंद, गुलजार और रविन्द्रनाथ टैगोर। किसने लिखी है दोस्तों, फटाफट बताएंगे। और दोस्तों जितनी जल्दी यहां पर हम लोग 320 लाइक करेंगे क्लास समाप्त की जाएगी, तो फटाफट से लाइक करेंगे और शेयर करते हुए चलेंगे। तो दोस्तों जितने लोग यहां पर बी बी ऑप्शन कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा स्वामी विवेकानंद, यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, dash should be used to open the insert tab to insert tab tables, pictures and shapes, headers और टेक्स्ट बॉक्सेस। दोस्तों डैश का उपयोग टेबल, पिक्चर्स, शेप्स, हेडर या फिर टेक्स्ट, टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट करने के लिए ओपन the insert tab या फिर ओपन करने के लिए किया जाता है। Alt plus P, alt plus S, alt plus N और ऑल्ट प्लस एच किसका इस्तेमाल करते हैं दोस्तों? यहां पे थ्री ऑप्शन कह रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं सर बी ऑप्शन होना चाहिए। तो दोस्तों जितने लोग यहां पर बी कह रहे हैं उनका गलत होगा, जितने लोग यहां पे सी कह रहे हैं उनका करेक्ट होगा। ऑल्ट प्लस एन यहां पे करेक्ट होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे बढ़े, चलिए अगला सवाल दोस्तों, उदयगिरी केव्स बहुत ही important, have statue that related to. Udayagiri गुफाएं, मूर्तियां जो है किससे संबंधित हैं? हिंदुइज्म, बुद्धिज्म, जैनिज्म या फिर ऑल ऑफ the above. किससे दोस्तों उदयगिरी की गुफाएं?
यहां पे कह रहे सर हिंदू होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे सर जैनिज्म होना चाहिए। ओके, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं जितने लोग हिंदुइज्म हिंदुइज्म कह रहे हैं दोस्तों उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चले आगे बढ़े। इसको दोस्तों हम लोग ट्वेंटी रॉक कट भी कहते हैं। क्या दोस्तों? ट्वेंटी रॉक कट केव भी कहते हैं। क्या दोस्तों? ट्वेंटी रॉक कट केव कहां पर है? विदिशा में है। सर विदिशा कहां पर है? एमपी में दोस्तों। ठीक है, याद रखेंगे। चले आगे, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा। Which article of Indian Constitution deals with the term of office of president? भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जो है राष्ट्रपति के पद की अवधि के से संबंधित है? अड़तीस, छत्तीस, अंठावन और छप्पन। फटाफट बताइए, <coughs> जल्दी से बताइए। यहां पे दोस्तों बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा छप्पन। क्या होगा दोस्तों? छप्पन करेक्ट आंसर होगा। देखिए दोस्तों प्रेसिडेंट की हम बात करें बावन में मेंशन है, आर्टिकल चौवन में हम लोगों ने बात की थी इलेक्शन मेंशन है कि दोस्तों इलेक्शन, पचपन में क्या मेंशन है? प्रोसीजर ऑफ इलेक्शन। ठीक है, छप्पन में दोस्तों क्या मेंशन है जो आपने बता दिया टर्म। ठीक है, अंठावन में क्या है दोस्तों? क्वालिफिकेशन। ठीक है दोस्तों, साठ में क्या है? साठ में है दोस्तों ओथ, शपथ, और इकसठ में क्या है? इंपीचमेंट, महाभियोग। ठीक है, याद रखिएगा। ठीक है, आगे बढ़े। चलिए अगला सवाल दोस्तों आपके लिए, the National Statistical Commission was established on the basis of the recommendation of which one of the following commission और कमिटीज। ठीक है, राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग की स्थापना निम्नलिखित में से किस आयोग और समिति की सिफारिशों के आधार पर की गई थी? Rangarajan commission, Lodha commission, Satnam commission और एमजी के मेनन कमेटी। किस कमीशन या फिर कमेटी के दोस्तों फटाफट बताएंगे। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, जितने लोग यहां पर कह रहे हैं sir A option, A option, बहुत बढ़िया, रंगाराजन कमीशन यहां पे करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, आगे बढ़े। अगला सवाल दोस्तों आपके लिए रहा, who among the following is the first Indian women to win a medal in Olympics. दोस्तों निम्नलिखित में से कौन ओलंपिक में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला है? कर्णम मल्लेश्वरी, मीराबाई चानू, पीटी उषा और पीवी सिंधु। किसने जीता दोस्तों? यहां पे कह रहे सर कर्णम मल्लेश्वरी होने चाहिए। ओके, तो दोस्तों जितने लोग कर्णम मल्लेश्वरी कह रहे हैं दोस्तों उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलें आगे, बहुत बढ़िया, यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा कर्णम मल्लेश्वरी। अच्छा दोस्तों इन्होंने कब जीता था? दो हज़ार में जीता था सिडनी ओलंपिक में। किसमें दोस्तों? सिडनी ओलंपिक में जीता था इन्होंने। ठीक है, क्या ये परफॉर्म करते थे दोस्तों? ये एक वेट लिफ्टर थे। क्या दोस्तों? वेट लिफ्टर थे। ठीक है, भारोत्तोलन से रिलेटेड। ठीक है, अगला question, dash is Microsoft Excel always begin with an equal to sign. दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में डैश हमेशा बराबर चिन्ह से शुरू होता है। नंबर्स, फॉर्मूले, टेक्स्ट या फिर टेबल्स। जल्दी से बताइए किसकी शुरुआत होती है दोस्तों। फॉर्मूला कह रहे हैं यहाँ पे प्रिंसटन, फॉर्मूला, ओके। मास्टरपीस कह रहे हैं सर बी होना चाहिए फॉर्मूले। तो दोस्तों जितने लोग फॉर्मूले कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा, बहुत ही बढ़िया। अगला क्वेश्चन आपके लिए दोस्तों, during the Mahajanapada era the capital of the Vajjis was the in which of the following cities. दोस्तों महाजनपद युग के दौरान वाजियों की राजधानी निम्नलिखित में से किस शहर में uh, थी? क्या उज्जैन में थी, वैशाली में, कौशाम्बी में या फिर रायगढ़ में? कहां पे थी दोस्तों?
और दोस्तों जितनी जल्दी यहाँ पे 320 लोग लाइव करेंगे, 320 लाइक होगा, अपन क्लास समाप्त कर देंगे। तो फटाफट से लाइक करिए और यहाँ पे शेयर करते हुए चलेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जी बिल्कुल जितने लोग वैशाली, वैशाली कौशाम्बी नहीं दोस्तों, वैशाली यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अच्छा कितने महाजनपद थे दोस्तों? 16 महाजनपद थे क्या दोस्तों? फटाफट बताइए। जिसमें सबसे बड़ा महाजनपद कौन सा था? मगध था और सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट भी था। और इन्होंने ही दोस्तों हाथियों का, एलिफेंट का इस्तेमाल करना स्टार्ट किया था दोस्तों वॉर में, ठीक है, वेरी गुड। आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये, अच्छा कौशाम्बी कह रहे हैं, नहीं दोस्तों कौशाम्बी नहीं है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा। International day for biological diversity is celebrated on which date? अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? 1 अप्रैल, 22 मई, 15 दिसंबर और 10 नवंबर। कब मनाते दोस्तों? फटाफट से बताएंगे। यहां पे कह रहे सर होना चाहिए, बहुत बढ़िया, 22 मई के साथ जा रहे हैं। तो दोस्तों जितने लोग 22 मई 22 मई कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन दोस्तों, which scheme has been announced by the PM Narendra Modi on the occasion of national teachers day? दोस्तों राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किस योजना की घोषणा की गई? पीएम श्री योजना, फ्रॉम जनधन टू जन सुरक्षा योजना, अटल पेंशन योजना, प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना। किसकी दोस्तों शुरुआत की गई? यहां पे कह रहे सर पीएम श्री होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं दोस्तों? चलिए दोस्तों जितने लोग पीएम श्री पीएम श्री कह रहे हैं दोस्तों उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहां पे क्या हो जाएगा? यहां पे हो जाएगा पीएम श्री। अच्छा दोस्तों इसका फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? मैंने आपको बताया था श्री का फुल फॉर्म है school, school for rising India. क्या दोस्तों? राइजिंग इंडिया इसका फुल फॉर्म है। पीएम मतलब प्रधानमंत्री लगा दीजिए आगे, क्या दोस्तों? प्रधानमंत्री, ठीक है, प्रधानमंत्री school for rising India, PM Shri, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों और यहां पे जल्दी से 320 करते हैं, ठीक है, अगले क्वेश्चन के साथ। अगला क्वेश्चन दोस्तों, ओ हो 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 दोस्तों यहां पे समय होता है समाप्त, लेकिन आपके लिए सबसे बड़ी खुशखबरी दोस्तों, क्योंकि दोस्तों एमटीएस के लिए यहां पर लेकर आने वाले हैं स्पेशल क्लास। तो दोस्तों मैं आपके लिए इस रविवार को, इस संडे को टाइम नोट डाउन कर लीजिए, इस संडे को एमटीएस की 4 आवर्स की क्लास लाने वाला हूं, जहां पे हम लोग इस स्पेशल क्लास में सारे जीके जीएस के सवाल करेंगे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों कुछ ऐसे भी क्वेश्चन करेंगे जो आपके पूछे गए एग्जाम में, ठीक है। कितने बजे? 6 बजे दोस्तों, कितने? 6 पीएम से लेके 10 पीएम, ठीक है। 4 घंटे में पूरी जीके कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। तो आप मेरे साथ यहाँ पे जुड़ सकते हो, अभी से टाइम नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है, नोटिफिकेशन लगा लीजिए, अलार्म सेट कर लीजिए। संडे को 4 आवर्स की क्लास 6 पीएम टू 10 पीएम, ठीक है। और इसकी पीडीएफ कहाँ पे मिलेगी दोस्तों? इसकी पीडीएफ मिलेगी आपको टेलीग्राम पे। टेलीग्राम पे कैसे दोस्तों? टेलीग्राम पे जाना है, at the rate Gaurav sir testbook search करना है, या फिर आप इसको स्कैन कर सकते हो या डायरेक्टली सर्च कर सकते हो गौरव मौर्य सर testbook, ठीक है। मैं लिंक आपको प्रोवाइड कर देता हूं, तो ये रही दोस्तों आप लोगों के लिए लिंक, ठीक है, टेलीग्राम की, जिससे आप लोग दोस्तों आराम से जुड़ सकते हो। ये मैंने दोस्तों लाइव चैट पे मेंशन कर दी है, ठीक है, तो इससे भी जुड़ सकते हो दोस्तों। सॉरी फॉर द स्पैमिंग, ठीक है। तो दोस्तों इस सेशन को फिर यहीं पे करेंगे समाप्त। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और दोस्तों जो भी होमवर्क दिया गया है उसको ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे आपकी प्रैक्टिस जो है वो कंटिन्यूसली होती रहे, वो रुकनी नहीं चाहिए, क्योंकि सिलेक्शन दोस्तों इस बार लेना है और आपको पता है एमटीएस की जो है दोस्तों वैकेंसी इंक्रीज हो गई है, ठीक है। तो अभी से रुकिए मत, क्योंकि अभी तो दौर शुरू हुआ है और सिलेक्शन अभी लेना है, ठीक है। मिलेंगे अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तो मेरे साथ सैटरडे को जुड़ना मत भूलिएगा, चार से छः आईबी के लिए क्लास करेंगे दोस्तों, इंटेलिजेंस ब्यूरो के लिए हम लोग क्लास करेंगे चार से छः, ठीक है। और संडे को छः से दस बजे। तब तक के लिए आप क्या करेंगे, अपना ख्याल रखेंगे, अपनों का ख्याल रखेंगे और पढ़ाई करते रहेंगे। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।